प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे i को आई kab padhte hai, i को आई kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द में, यदि किसी शब्द में आई के बाद व्यंजन हो, यदि किसी शब्द में आई के बाद व्यंजन हो और व्यंजन के बाद ई हो तो वहाँ पर i को आई पढ़ा जाएगा। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में आई के बाद व्यंजन हो और व्यंजन के बाद ई हो तो वहाँ पर i को आई पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए आपके सामने देखिए, आई के बाद के एक व्यंजन है और व्यंजन के बाद ई है तो i को आई पढ़ा जाएगा। तब हम इसे पढ़ते हैं लाइक। आप इसे इस प्रकार भी पढ़ सकते हैं लाइक। ठीक उसी प्रकार दूसरा यहाँ पर है आई के बाद व्यंजन है, व्यंजन के बाद ई है, यहाँ पर आई का उच्चारण आई होगा, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होगा बाइक। और यहाँ पर आई के बाद व्यंजन है, व्यंजन के बाद ई है, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होगा वाइफ। आप इन्हें इस प्रकार भी पढ़ सकते हैं बाइक, वाइफ, परंतु उच्चारण हमें आई ही करना है। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, i को आई kab padhte hai। यदि किसी शब्द में आई के बाद व्यंजन हो और व्यंजन के बाद ई हो तो i को आई पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए लाइक, बाइक, वाइफ। यो आपको अच्छी तरह समझ आ चुके होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.